अगर आपकी भी स्किन डल हो चुकी है, ड्राई हो चुकी है, उस पर कोई ग्लो ही नहीं है और अपना कलर जो खो चुकी है और कुछ भी आप लगाओ, कौन सा भी फेस पैक लगाओ, फेस वॉश लगाओ, कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। कौन सी भी रेमेडी आपने ट्राई कर चुकी है और सब कुछ करने के बाद भी आपकी स्किन पे कोई असर नहीं दिख रहा है, तो ये एक रेमेडी आपके लिए लाई हूँ। एज अ फेस वॉश आपको लगाना है या आप इसे पैक भी लगा सकते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं, यहाँ ने यहाँ मैंने फर्स्ट लिया है बेसन, चने का आटा लिया है, नेक्स्ट लिया है यहाँ मैंने राइस फ्लावर। राइस फ्लावर आपकी स्किन को निखारता है, फेयर बनाता है, इन्हांस करता है, डेड स्किन को रिमूव करता है। सेम जो बेसन का आटा होता है वो भी सेम यही काम करता है। टू टू स्पून आपको लेना है। तो यहाँ नेक्स्ट मैं डालने वाली हूँ आंवला पाउडर। आंवला पाउडर आपको स्किप नहीं करनी है, आंवला पाउडर आपको यूज़ ही करनी है। आंवला पाउडर में बहुत सारे एंटीबैक्टीरियल, एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज़ होती है, इसकी वजह से आपकी स्किन की जो भी प्रॉब्लम हो वो रिमूव हो जाती है। नेक्स्ट यहाँ ऐड किया है मैंने हिबिस्कस पाउडर, वो भी आपको स्किप नहीं करनी है, वो भी आपके रंगत को निखारती है, ग्लो लाती है। और नेक्स्ट यहाँ डाला है मैंने मुल्तानी मिट्टी। मुल्तानी मिट्टी के फ़ायदे आप सबको मालूम है। पिंच यहाँ मैंने हल्दी डाली है। अगर आपके पास चंदन पाउडर हो तो आप उसे भी इसमें डाल सकते हो। मिक्स करके आपको इसे एयर टाइट कंटेनर में रख देना है और जब आपको लगाना हो तब आप इसे थोड़ा सा निकाल कर लगा लीजिए। अगर आपकी ड्राई स्किन हो तो आप थोड़ा सा ऑयल इसमें मिक्स करके लगा लीजिए या दूध को। अगर आपकी ड्राई स्किन हो तो, नॉर्मल स्किन अगर आपकी हो तो आप इसे नॉर्मली पानी में यूज करके लगा सकते हैं। लगाने का तरीका यहाँ मैं आपको बता देती हूँ। मॉर्निंग में फर्स्ट टाइम आपको इसे लगाना है, कोई फेस वॉश या सोप नहीं लगाना है, इसे आपको लगाना है। दिन में आप दो बार इसे लगाइए। अगर आपकी ड्राई स्किन हो तो एक ही बार लगाइए और आपको इसे एयर टाइट कंटेनर में कम स्टोर करके रखना है अच्छे से। इससे क्या होगा, आपकी स्किन जो होती है उसकी डेड परत निकल जाएगी, स्किन आपकी एक्सफोलिएट हो जाएगी और अच्छी तरह से उसका मीन्स कलर भी चेंज हो जाएगा। जितनी भी डेड स्किन होती है, काली परत आ जाती है स्किन पे, बिल्कुल निकल जाएगी। और आपको इसे अच्छे से एयर टाइट कंटेनर में रख देना है ताकि ये अच्छे से रहे। आठ आठ दिन का आप इसे बनाकर रख सकते हो, ज़्यादा दिन का बनाकर मत रखिए या ज़्यादा से ज़्यादा टेन डेज आप इसे बनाकर रख दीजिए। इससे स्किन आपकी एक्सफोलिएट होएगी, कोई भी फेस वॉश लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपको केमिकल फेस वॉश से प्रॉब्लम है तो इसे लगाना है आपको, सिर्फ आपको थोड़ी सी जेंटली मसाज करनी है और वॉश करना है। इसका इफेक्ट बहुत अच्छा मिलता है, मुझे पर्सनली मिला है, इसलिए मैं छोटा सा वीडियो आपके लिए बना के लाई हूँ। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर देना।